Hello guys welcome to my channel technology expert drive. तो आज हमारे सामने खड़ी है हॉट एंड टेकी ब्रेजा, जो परफेक्ट एसयूवी है सिटी एडवेंचर के लिए। तो आज इसके मैं बहुत सारे हाईलाइट पॉइंट्स बताऊंगा और हमारे सामने जो खड़ी है ये ब्रेजा LXI है। तो आप देख सकते हैं फ्रंट में इसका जो डिज़ाइन है फुल्ली मस्कुलर डिज़ाइन है। तो ब्रेजा की जो फ्रंट ग्रिल है LXI में आपको इस तरीके के क्रोम एसेंट्स मिल जाएंगे जो कि प्रीमियम लुक्स गाड़ी को दे रहा है। और साथ में आपको इसमें प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाएगा, बट इसमें जो लाइट्स रहेगा वो हेलोजन लाइट्स रहेगा। और फ्रंट हेडलाइट्स में आपको इंडिकेटर्स भी अटैच मिल जाएंगे। तो डिज़ाइन जो है बहुत ही अच्छा है, L X I, V X I, Z X I में कुछ लुक्स में कुछ ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। और इसमें पर LXI में जो फीचर्स देखेंगे, जो फॉग लैम्प होते हैं वो इसमें LXI में मिलेगा नहीं, आपको लगाना पड़ेगा। टायर साइज़ जो है आपको इसका मिल जाएगा 215 बाई साठ और रिम जो रहेगा वो 16 नंबर का रहेगा। साथ में आपको इसमें क्लैडिंग मिल जाएंगे, जैसे कि व्हील कार क्लैडिंग हो गए, स्किड्स प्लेट्स हो गए, फ्रंट और under body cladding, side door cladding, ये सब सारी चीज़ आपको ब्रेजा LXI से ही मिल जाएगा। इसमें और एक चीज़ बहुत अच्छा ये है कि आपको इसमें बॉडी कलर मिरर्स मिल जाएंगे, साथ में आपको साइड इंडिकेटर्स भी रहेंगे। अब चलिए गाड़ी के अंदर जाते हैं और गाड़ी के इंटीरियर्स के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि LXI में इंटीरियर्स में क्या देता है गाड़ी में। तो आप देख सकते हैं इसकी जो इंटीरियर है फुल्ली ब्लैक इंटीरियर्स आपको मिलेगी, पर इसमें बहुत सारा चीज़ आपको मॉडिफाइड करना पड़ेगा क्योंकि ये LXI है तो इसमें कस्टमाइज़ करना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसमें आपको रिमोट की मिल जाएंगे ब्रेजा LXI में, जो कि बहुत ही अच्छा फीचर्स है। और इसका आपको जो है टिल्ट स्टीयरिंग भी मिल जाएगा, राउंड स्टीयरिंग और नीचे फ्लैट रहेगा। आपको जो लॉकिंग रहेगा वो ब्लैक रहेगा, प्लेन रहेगा। और आपको इसमें आइडल स्टॉप्स और ट्रैक्शन कंट्रोल ये भी मिल जाएंगे इसमें स्टार्टिंग वेरिएंट से। सारे power windows, electronic adjustable mirrors हो गई। इसके जो इंटीरियर जो सीट है फ्रंट में आपको हाइट एडजस्टेबल मिलेगा सीट्स का और हेडरेस्ट आपको रहेगा। और पीछे में आपको देखिए फ्लैट सीट्स है, इसमें आपको हेडरेस्ट नहीं मिलेगा। पीछे सीट्स, पीछे पैसेंजर के लिए आपको हेडरेस्ट LXI में नहीं मिल पाएगा। तो इसका जो ऊपर का रूफ है सारे वेरिएंट में आपको सेम इसी टाइप के कलर्स के मिल जाएंगे, सिल्वर कलर्स में। पर इसका जो इंटीरियर्स में आप देखेंगे फ्रंट में जैसा ब्लैक दिया है, थोड़ा सा सॉफ्ट टच प्लास्टिक यूज़ किया गया है, जिसकी वजह से गाड़ी आप अगर टच करेंगे तो आपको थोड़ा अच्छा लगेगा। प्रीमियमनेस थोड़ा सा दिया है LXI में। इसमें म्यूजिक सिस्टम आपको लगाना पड़ेगा, नहीं दिया रहता है। एसी वेंट्स है आगे में, ये मैनुअल आपका रहेगा, एसी कंट्रोल सारा चीज़। इसमें आपको जो जो गियर नॉब है वो थोड़ा सा अच्छा है, LXI VXI सब में सेम है, सिल्वर एसेंट दिया गया है जिस वजह से अच्छा दिख रहा है। और आपका यहाँ पे जो आर्मरेस्ट नहीं है, आर्मरेस्ट आपको लगानी पड़ेगी। और इसमें आप देख सकते हैं MID भी वही है। इसमें आपको जो स्टीयरिंग प्लेन है जैसे कि मैं बताया, इसमें ब्लूटूथ कंट्रोल ये सब नहीं मिलेगा और आपको ये क्रूज़ कंट्रोल ये सब सारा चीज़ नहीं मिलेगा LXI में। अब 328 लीटर का बूट स्पेस आपको ब्रेजा LXI मिल जाएगा, जो कि लार्जेस्ट स्टोरेज आप आराम से सामान रख सकते हैं। अब बैक साइड की डिज़ाइन की देखेंगे तो पीछे की भी जो डिज़ाइन है ब्रेजा LXI में बहुत ही अच्छा है, क्योंकि LXI से आपको शार्क फिन एंटीना, ऊपर में स्पॉइलर मिल जाएगा और साथ में आपको LED लाइट्स भी मिल जाएगी, जो कि बहुत ही अच्छी दिखेगी ब्रेजा LXI में। यहाँ पे पार्किंग सेंसर भी है और जो पीछे के जो स्किड प्लेट्स है इसके वजह से भी गाड़ी का लुक्स बेस्ट है। तो ब्रेजा LXI आपके लिए बेस्ट है, वैल्यू फॉर मनी गाड़ी।